तो ट्रिग्रोमेट्री में जैसे sin a plus b जो हम लोग आल्यडी अब तक देख चुके है ठीक है sin a plus b क्या होता था sin a cos b plus cos a sin b ठीक है अगर यह माइनस रहा तो माइनस हो जाएगा साइन a minus b रहा तो sin a cos b minus cos a sin b ठीक है तिससे हम लोग देख चुके थे, एक और क्या देख चुके थे, cos अगर suppose a plus b हुआ, तो क्या होता था, cos a, cos b, minus ध्यान, तो अगर यहाँ plus रहत यहाँ पर माइनस हुआ करता था, sin a, sin b, ठीक है, यह इसका argument है, है ना, समझ जाना, ठीक है, उसी तरीके से, अगर यहाँ minus रहत यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है, इसा हम लोग देख चुके थे, next देखते, अगर मान लिया, मेरे को बोलाई, चलो बताओ कि, sin a plus b plus c क्या होगा, ठीक है, sin a plus b plus c क्या होगा, ठीक है, सबस्ट रेंगल का एंगल a, एंगल b, एंगल c अगर है, ठीक ह b plus c को मैंने d assume कर लिया, ठीक है, तो कर लेते हैं, चलो, यहाँ से sin a plus d मैंने फिलाल बोल दिया, ठीक है, स्वारी, यहाँ पर क्या हो गया, d हो गया, तो sin a plus d फिर से same कहानी, क्या हो जाएगा, sin a, cos d, ठीक है, प्लस, समझने आर्गुमेंट है, ठीक है, cos a, sin d हो गया, ठीक है, अब b की देगा क्या लिखते हैं, अब लोग, b plus c लिख देते हैं, ओपिन करते हैं, फिर से, तो sin a, cos, क्या लिखा हो, actually, b plus c, plus, cos a, sin b plus c, इसको ओपिन कर लेते हैं, फिर से, तो sin a, ठीक है, cos b plus c क्या हो जाएगा, cos b, cos c, minus, plus, प्लस हो जाएगा, sin b, sin c हो गया, ठीक है, उसी तरीके से यहाँ पर क्या हो जाएगा, cos a, sin b plus c, क्या हो जाएगा, sin b, cos c, plus, cos b, sin c हो गया, क्लियर है, है ना, तो यहाँ से फिर क्या हो जाएगा, देख़ों, multiply करते हैं, क्या हो गया, sin a, cos b, cos c, ठीक है, इसको लास्ट में दिखेंगे, ठीक है, इसको multiply कर कहा हो, ठीक है, तो क्या होगा, इस तरीके से, यहाँ पर, sin b, cos a, cos c, cos c, फिर इसको multiply करने पहें, क्या होगा, plus, sin c, cos a, cos b, ठीक है, फिरको पैटन समझ में आ रहे हैं, ठीक है, साइन एम याद घर साइन एक प्लस प्लस याद करें हैं क्या किया लेक्ति यह इयूस्ट कर रहें ठीक है तो बाकि कॉस्पज एक काम हो चुक्क है प्लस जान auюда भी लिखा में डिल पर यम inhal गर दो इसा को साथ डाल दो तो लास्ट रहे माइनस, साइन एसे लिख सकते हैं इसको, साइन ए प्लस बी प्लस च को, अगर मैं कम्प्रेस करके लिखना चाहूं, इसको मैं बोल साथा हूं, साइन ए कॉस बी कॉस इस, ठीक है, इस, माइनस प्रुडक्ट ऑफ साइन ए, मिन्स, जितना पैटर्न बन सकता है, उ x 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 y x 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 यहां पर क्या हो जाएगा यहां पर क्या हो जाएगा यहां पर क्या हो जाएगा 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 क्या क्या हो जाएग मा circuits लागा दें अबी या फिर ठीक है बहर कॉमन निकाल चाहते हैं समय मैनस सी लगा दो तीक कॉस पिलिखेंगे से जगापे श इन सी 安õ सी माइनस सची क्या हो जाएगा यह हो जाएगा सटाइन फिंस प्रकर करके लिखना एक उल्छ से प्लस भी ब्लस ल Points टाल यह बाल कोंगे प्रोड़क्ट ओफ कॉस ए माइनस सिगमा सिग्मा ठीजिक जिसको प्रोड़क्ट और सिगमा पुले कर दिखात होगा तम देखे में सिगमा की बारे में प्रोड़क्ट देखते हैं तो इस तरी के से इसको ध्यान दख रहा है जाल है तो फर्स्ट्स क्या बोला है देखो ब्रूफ धैट गालोग है इससे पार्ली करना जाएक को तुर है ट्रैकर रहा है क्वें हैभर एगर व्ट शक्रल से पार है तो first question क्या बुलागे है? first, second, third, fourth question. पहला question क्या बुलागे? cos 45 degree minus A into cos 45 degree minus A into cos 45 degree minus B minus sin 45 degree minus A into sin 45 degree minus B equal to sin A plus B. प्रूफ करना है, ठीक है? तो ऐसा कर देखो सबसे पहले समझो, cos A, अगर मैं इसको A की तरीट करो, इसको B की तरीट करा, तो cos A cos B minus sin A and B लिखा हुआ है, और cos A cos B minus sin A and B क्या होता है? cos A plus B होता था, ठीक है? तो अब लोग फर्मुला की इंस करेंगे, इससे पहले जो देखें के फर्मुला, वो अदम सही तरीके से कंठस्ट होना चाहिए, मिन्स याद होना चाहिए, सही तरीके से, ठीक है? अब ऐसा निक हर बाद डिराइफ नहीं करेंगे, sin A plus B क्या होता है, cos A minus B क्या होता है, या फिर cos A plus B क्या होता है, जितना trigonometric formula याद रेगा, उतना help करेगा, तो यहाँ देखो, हमने observe क्या, cos A, cos B minus sin A, sin B क्या होता है, cos A plus B होता है, ठीक है, तो cos A plus B अगर होता है, दोनों को जोड़ दो, तो 45 degree minus A, फिर आप ब्लस करे, 45 degree minus B हो गया, बास समझ में आ रहा है, तो यहाँ से क्या हो गया, देखो, किता simple question बन गया, 90 degree minus A plus B हो गया, यह न और cos 90 minus theta, theta कुछ भी हो, cos 90 minus theta क्या होता है, sin theta हो जागए, तो चुपचाप से sin A plus B हो गया, कितना simple था, हमने first question को prove कर दिया, ठीक है, second question देख लेते है, second क्या करना है, ठीक है, second में प्रूवी करना है, ठीक है, तो solution देखते हैं हम लोग, second question का, prove that क्या बुला गया है, sin 75 degree minus sin 15 degree जो होगा, किसके एकवल होगा, cos 15 degree plus cos 105 degree एकवल हो, यह बुला गया, देख लेते हैं, देखो, यह तुम रुख साब दिखाए देखे हैं, इसको अगर मैं बोल सकता हूं, साइन, 90 minus 15 degree बोल सकते हैं हम लोग, इस इसको, ठीक है, और मेरे को, सबसे पहले देखो, प्रूफ क्या करना है, question of find क्या करना है, तो मेरे को 15 degree लाना था, तो मेरे को दिखा कि 75 plus 15, 90 होता है, तो 99 में से घटा देखो, अब यहां पर 105 degree दिखा है, तो नेशरल से बात 105, अगर मैं 90 plus 15 करूं, तो 90 plus 15, 105 हो जाएगा, तो मेरे काम तो बन जाएगा, कोश सिम्पल कोश्चन है तो, तो 90 plus 15 degree करा, और 19 plus करें, तो माइनस 19 कर दो, क्या फरक पड़ता है, प्लस 90 degree और माइनस 90 degree कर दो, अल्टिमेटली 15 degree ही तो लिखा हुआ है, अब काम बन लिए देख लो, यह तो साई 90 माइनस फिटा क्या हो जाएगा यह, कॉस्ट फिटा तो कॉस्ट फिटा तो कॉस्ट फि होगा, हम बता रहे हैं पहले, साइन माइनस फिटा क्या होगे, फूर्थ क्वाड़र्ट में, क्या होता है, साइन नगेटिव, यह माइनस साइन फिटा के इकवल होता है, तो अगर यहां से माइनस कॉमन निकाल होगे, तो माइनस भाहर निकल जाएगा, ठीक है, तो यहां स सरी यहां पर एक्यूट एंगल होना चाहिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मतलब 90 माइनस ठीटा कुछ भी हो क्या हो जागे चीज कॉस्ट ठीटा ठीक है तो कॉस्ट फिटीन डिग्री प्लस कॉस्ट 105 डिग्री हमने प्रूफ कर दिया यही मेरे को प्रूफ करना थे लजेस इक हो चुका है चलो जल्दी से थार्ड नमबर को देख लेते हैं थार्ड क्या करना है ठीक है मेरे को सॉल्यूशन किसका फाइंड करना है थार्ड नमबर का अब जहां से देखो लेट अलफा बीटा बिलोंग्स टु फर्स्ट क्वाट्रेंट गुड ठीक है मिनस फाल फर्स्ट क्वाट्रेंट में ता आधा काम तैसे असान हो गया ठीक है मेरे को माइनस के जनरेट खत सॉधा प्लिटा टेरth रखा मेरे को के 12बाइट अधुम्स रखातीक इंट मेरेको क्या चैस्याम्स प्लस ब्लस ब्लस कोस अलफा साइन पीटा ये जाल ठीक है अवसको साइन अलफा पता है कॉस बिटा पता है बस यहां से स्ऑण बिटा निकाल लो तो ट्रेंगल बना लो सपोज यह एंगल ठीटा दे रखा है तो स्टीटा क्या होता है प्रपेंडिकुलर भाई ह्ई उ Act यहां क्या कर लेंнос kitty स्वर माइनस neighborhood कर है इसके क्लेंगे इसके लिए से क्लेंगे कि यह प्रीटा यह एसको लोग तो क्या है मिस टोय फाइब हो जाएगा ठिक है ती यहां से हम लोगा इई कर लेगे कुछ बचा- t92 संब को समंझ में आग ना क्या करना है साइन अलफा में पाता है ठीक है अगर रहो पाता है तो ROS भीटा इंडिकत नहीं है को निकल जाएकां पृष्टा कर लेंगे तो अलफा प्लस बीटा इजीन फान कर लेंगे ठीक इस इंपल से कुशन था फूर्थ नबर कुशन देख लेते हैं एझा फूर्थ का से सब्रस्य का देख लेते हैं तो क्या लिखा हुआ है इस तो इस के सब्सक्राइब दिखे तो होता ना हमसे सब पैटन को अबजर्ब करना है यहां पे स्थाइन ए माइनस दिनर लिखा हुआ है तो यहां पर कॉस घूओं अगर पी माइनस सी यहें तो कॉस एक तो अगर यहां से जो बाल निकलेगा ठीक है उसी तरीक pattern यहां भी बनेगा, उसी तरीके के यहां भी बनेगा, तो complete को solve ना करें करें किसी A को solve करो उसे काम बन जाएगा, जैसे मैं पर इसको solve करता हूँ, ठीक है, क्या लिखा हुआ है sin A minus B divide by क्या लिखा हुआ है cos A into cos B लिखा हुआ है, तो sin A minus B क्या हो जाएगा, sin A cos B minus cos A sin B हो गया, ठीक है, divide बें क्या बुला गया है, अलग अलग करी दो cos A cos B हो गया, यहां भी कर दो cos A cos B कर लिए, अब यहां से क्या होगे, cos B cos B कट गया, cos A cos A कट गया, तो sin A, भाई, cos A क्या हो गया है, यह tan B, अब दोखो, मिनिटर टाइम बज़एगा, अब समझना, अगर यहां से tan A minus tan B आ रहा है, यहां से tan B minus tan C आएगा, और यहां से tan C minus tan A आएगा, ठीक है, by observing, ठीक है, या by observing pattern जो बोला चाहूँ ठीक है, क्या हो जाए यहां से, tan A minus tan B यहां से, इसमें क्या हो जाएगा, प्लस tan B minus tan से, से म काम इसके साथ भी करना है, प्लस tan C minus tan A कर लोगे, सब कट जाएगा, देखो, यह इससे कट गया, यह इससे कट गया, यह इससे कट गया, तो फाइनले क्या आग गया, 0, तो 0 equal to 0, तो पूरूफ कर दिया हमने, ठीक है, तिस तरह के शारों कोश्चन मेरा solve हो गया,